नमस्कार मित्रों, मैं हूँ दिपंदर सिंह राठोड और कृष्णा अकेडमी अजिमेरी की तरप से आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है तो फ्रेंड्स हम अपनी पिछली कक्षा में, बायलोजी के कक्षा में हमने स्वशन तंतर तो कंप्लीट कर लिया था और कंकाल तंतर का first part अपने पूरा कर लिया था कंकाल तंतर के अंदर मित्रों ने अपने जो introduction है उसकी चर्चा की थी तो जिस भी फ्रेंड्स ने आपके पास ये वीडियो नहीं भी देखी है करपया करके आप पहला वीडियो जाकर देखें तभी आपको ये समझ में आएगा आप जितना अच्छे से इसको समझोगे पहली वीडियो को तभी जाके आगे आपको सारे के सारे लेक्चर समझ में आएग क्यों इंटरकनेक्टिड है ठीके ना फ्रेंड्स तो मैं एक बार मैं अब ठोड़ा सा रिपीट कर देता हूं कि जो भी नए लोग देखनी हों इस वीडियो को उनको ठोड़ा सा काणेक्टों जाए मैंने बताया था कि कंकाल तंत्र आपके पास क्या होता है आपके पास एक सori सरुशाः प्रदान करता है और अस्थियों और मासपैशीयों स बाहिये कंकालतंतर किसे मिलकर बना होता है बाहिये कंकालतंतर मैंने बताया था कि मीजोडर्म और एक्टोडर्म नामक जनन इस तर से मिलकर बना होता है और अंतहा कंकालतंतर स्रिफ मीजोडर्म से मिलकर बना होता है और दोनों में आपको difference भी बताये थे, उसके बाद examples बताये थे और फिर मैंने अंतहर कंकाल तंत्र endoskeleton के बारे में चर्चाय कीती जिसमें अपन को अस्थियों के बारे में पढ़ना है और हमें मासपेशियों के बारे में पढ़ना है अस्थियां मैंने स्टार्ट किया थी बताया था VYASK के अंदर जो भी अपने अडल्ट होते हैं उन अडल्ट के अंदर आपके पास अस्थियों की संख्या कितनी होती है अस्थियों की संख्या 206 होती है और इन 206 हड्डियों से बनने कंकाल तंत्र को रुपायस, कनकरल तंतर को बाड़ सकते हैं, अख्षी और उपांगिया Partanird časard we are jakim के अंदर में एक बार फिर से स्सक्राइट कर देता हूं, क्या क्या पढ़ाता हुआ आप पने मैंने आपको बताया था है अक्सी कनकाल तंतर के अंदर है सिर के अंदर, कितनी है तो सिर के अंदर मैंने बताया था आपको कि अक्षिय कंकाल तंतर के अंदर सिर के अंदर आपके पास होती है 29 यह मैंने आपको बताया था उसके बाद मैंने आपको सिर के बाद में आपको बताया था कि पसलियां पसलियां कितनी होती है आपके पास पसलियां होती है 24 जोडी ह हड़ी होती है रीड की हड़ी कितनी चोटी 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 अस्थियों से मिलकर बनी होती है उसके बाद में एक होती है छाती की हड़ी और उसको चैस्ट बोलते हैं चैस्ट वाली हड़ी बोलते हैं उसका इस्ट्रनम नाम होता है वो एक ही होती है आपके पास तो यह कुल मिल च्छे हड्डियों में हमने जो अक्षिये कंकाल तंत्र बाटा है यह 30 हड्डियां या जो आपके पास 80 हड्डियां है वो किस परकार से विखतरित होती है यह हमें ध्यान रखना है चलिए तो अपन स्टार्ट करते हैं आज सबसे पहला सिर के अंदर कितनी हड्डियां है 29 हड कि सिर के अंदर 29 हड्डियां है वो 29 हड्डियां किस परकार है तो सिर पढ़ते हैं सिर के अंदर 29 हड्डियां किस परकार डिवाइड होती है तो देखते हैं अपन मैं आपको बताता हूं सबसे पहले देखिए इसका वर्गी करन किस परकार होता है सबसे पहले आपके पास ह क्या बोलते हैं किरिट कपाल या फिर जिसको बोलते हैं किरिट और इसको अंग्रेजी बाशा में भी नाम ध्यान रखना है वेरी इंपोर्टेंट है इसको बोला जाता है क्रेणियम क्या बोलते हैं क्रेणियम बोलते हैं पूछा जाता है बहुत बार तो कपाल किरिट या क्र कपाल के बाद में आपके पास आता है चेहरा, जो फैशियल है, वो आपका चेहरा जो है, चेहरे के अंदर कितनी हड्डिया पाई जाती है, चौधा हड्डिया पाई जाती है, कितनी पाई जाती है, चौधा हड्डिया, अच्छा, उसके बाद में आपके पास कर्ण, जो कान ह आपके ear हैं, वो ear के अंदर कितनी हड्डियां पाई जाती है, ear के अंदर आपके पास 6 हड्डियां पाई जाती है ये भी हमें ध्यान रखना है 6 हड्डियां आपके पास कहा पाई जाती है ear के अंदर पाई जाती है, और एक आपके पास होती है गले की हड़ी और गले की हड़ी कहलाती है हायोड और ये हायोड एक ही होती है ये हमें ध्यान लगता है आए कंठ जिसको उपन बोलते हैं कंठ जिसको बोलते हैं इसको हायोड बोलते हैं और very very important question की एकमात्र स्वतंत्र अडी है वहात जादा पूचा आने वाला प्रशन है कि हमारे शरीफ कि एकमात्र स्वतंत्र हडी कौन सी है क्यों क्योंकि एकमात्र ऐसी हडी है ж जो किसी दूसरी अस्ति strengthen कनेक्ट नहीं होती सीधी की सीधी आपके पास कनेक्ट नहीं होती किसी से ना इधर इधर सिर्फ आपके पास स्वतंत्र होती है इसलिए इसको क्या बोलते हैं स्वतंत्र हड्डी बोलते हैं कंठ वाली जो होती है तो देखिए आठ और ये चौदा छै और ये एक आपके पास 29 139 हड्डियां हो गई, किसके अंदर सिर के अंदर, तो सिर के अंदर कितनी हड्डियां होती है, 29 हड्डियां होती है, आठ्थो कपाल या किरिट के अंदर, चहरे में 14, कान में 6, गले की हड्डी हायोड कहलाती है, जो एक मात्र सोतंत हड्डी है, एक ही है, अब देखेंगे, अब यह हमने मोटा मोटा उपड़ाए, कि सिर के अंदर 19 का dividedation कैसे होता है, अब इसके भी अंदर बढेंगे, कि यह 8 कौन कौन सी होती है, 14 कौन सी होती है, 6 कौन सी होती है, तो अब इसके लिए अपन चरचा करते हैं, पहले आप इसका screenshot लीजिए, और उसके बाद में अपन इसके भी अंदर चलते हैं कि किस परकार हड़ियां चहरे में 14 होती है कपाल में 8 होती है तो आप इसका स्क्रीन शॉट लीजिए चलिए फ्रेंड्स चलिए अब देखिए सबसे पहले अभी तक मैंने आपको क्या बताया कि अक्षिय कंकाल तंतर में 80 हड़ियां होती है उन 80 हड़ियों में से सबसे पहले मैंने बताया कि सिर के अंदर आपके पास कितनी हड़ियां होती है 29 हड़ियां होती है और उन 29 हड़ियों का आपन क्या पढ़ रहे हैं? वर्गी करण पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि सिर के अंदर कपाल वाला जो पार्ट है खोपडी जिसको बोलते हैं अपन, खोपडी वाला पार्ट है हमारा उसके अंदर कितनी हड़िया पाई जाती है? आठ हड़िया पाई जाती है कपाल या किरिट जिसको क्रैनियम बोलते हैं आठ हड़िया पाई जाती है अब यह आठ कौन-कौन सी होती है? सबसे पहले ओक्सीपिटल औक्सीपिटल कितनी होती है आपके पास एक हड़ी होती है औक्सीपिटल एक ही होती है पैराइटल आपके पास दो होती है टेम्पोरल आपके पास दो होती है फ्रंटल आपके पास एक होती है एथमाइड आपके पास एक होती है और एफ्रिनाइड कितनी होती है आपके पास लेकिन फिर भी अगर आ जाए तो मैंने बता दिया इनके नाम जो इंपोर्टेंट होंगे मैं आपको बता दूंगा लेकिन मेरा काम है आपको डीटेल बताना ताकि जितना भी आपका कोशन कोई सी भी एक्जाम के अंदर हो तो आपके क्रेक हो जाए तो यह आठ हड्डियां क अब इसमें से और कुछ ही नहीं पुछा आएगा आपसे बस इतना डीटेल काफी है कि कपाल वाले पोर्शन के अंदर ही जो मारा कपाल वाला पोर्शन होता है उसके अंदर आठ हड्डियां इस प्रकार से वर्गी करत की जाती है चलिए अब आप इसका स्क्रीन शॉट ली चलिए अब अपान नेक्स्ट की चर्चा करते हैं अगला है आपके पास चहरा तो चहरा वाला पोर्शन अब देखिए कपाल के अंदर आठ हो गई चहरे के अंदर कितनी होती है चहरे के अंदर हमें पता है कि 14 हड़ियां पाई जाती है 14 अस्थियां पाई जाती है जो हमारा चहरा है कान नहीं है शामिल इसके अंदर कान शामिल नहीं है सिर्फ हमारा चहरा चहरा शामिल है उसमें 14 हड़ियां पाई जाती है कान अलग है तो चवदा हड़ियों का वर्खी करन किस परकार होता है नेजल नेजल हड़ियां कितनी होती है दो होती है चाहरे के अंदर टर्बाइनल हड़ियां कितनी होती है दो होती है आपके पास लेक्राइमल हड़ियां कितनी होती है दो और अब जो जो important है मैं उनके बारे में बता रहा हूँ lacrimal, very very important इसको आख की अस्थी बोलते है क्या बोलते है friends इसको इसको आख की अस्थी बोलते है आख की अस्थी तो ये lacrimal अस्थी किसकी अस्थी होती है आख की अस्थी होती है तो आख में पाई जाने वाली अस्थी कौन सी है लेक्राइमल बहुत एक्जाम में पुछा गया कुछा है कितनी होती है संख्याद 2 क्योंकि हमारी आख कितनी होती है 2 तो लेक्राइमल 2 अब याद कैसे रखोगे आप बोलोगे सर हमारे को तो याद नहीं होगा यह तो एक बात बताओ इसमें वर्ड पकड़ो cry cry मतलब क्या होता है रोना आसू आपके रोते खांसे आप आँकों से रोते हो ना आसू आखों से आते हैं तो आसू किस गरंथी से आते हैं लेक्राइमल गरंथी से आते हैं यह हमें ध्यान रखना अश्रू गरंथी जो होती है अब आप क्या करना बस cry याद रखो लेक्राइमल हड़ी हो तो हड़ी गरंथी आसू वाली गरंथी पूछ रहे तो गरंथी लगा देना तो यह लेक्र जाइगोमेटिक होती है गाल की अस्थी यह जाइगोमेटिक होती है अब आप बोलोगे सर गाल की कैसे यह गाल हमारा एक यह गाल हमारा दो तो जाइगोमेटिक किती हो जाएगी दो हो जाएगी तो गालों के अंदर पाई जाने वाली अस्थी कौन सी है जाइगोमेटिक कौन ये पेलेंटाइन अस्थी और ये मेंडियेबल आप देखिए पेलेंटाइन पेलेंटाइन होती है आपके पास तालू की अस्थी पेलेंटाइन को बोलते हैं तालू की अस्थी वेरी वेरी इंपोटेंट तालू की अस्थी ताडवा होता ना अपना ताडवा ये तालू की अ चलिए तो यह आपके पास पेलेंटाइन तालू की अस्थी होती है और यह मेंडियेबल अब इमेकजीबल मेंडियेबल दोनों के बारे में बताऊंगा मैं इस्पेसल रूप से चलिए तो यह आपको आना चीए ध्यान रखना यह दोनों आपके पास वेरी इंपोटेंट है एक तो आखो वाली अस्थी का नाम क्या है आपके पास लेक्राइमल और एक तालू वाली अस्थी पैलेंटाइन यह दोनों आपके पास 100% पूछे आते हैं तो फेशियल चेहरे के अंदर 14 अस्थियां होती है आपके पास यह हमें ध्यान रखनी है नेजल दो, टर्बाइनल दो, लेक्राइमल दो वोमर एक, जाइगोमेटिक दो मैग्जिला दो, पैलेंटाइन दो और मेंडियेबल एक अब आप इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं तो फिर आपनी स्क्रीन शॉट ले लिया होगा अब देखिए मैं जो आपको बता रहा था कि हमें मैग्जिबल मैंडियल के बारे में भी पढ़ना है तो देखते हैं, देखिए हमारे जबडे की यह ध्यान रखना वेरी इंपोर्टेंट है जबडे की जो अस्थियां होती है हमारा जो जबडा होता है जबडे का जो उपर वाली अस्थि होती है उपर वाले जबडे के अंदर जो अस्थि होती है उसका नाम है मैग्जीबल यह आपके पास मैग्जीला जिसको आप बोल सकते हो हिंदी के अंदर मैगजीला और नीचे वाली जो अस्थी होती है उसका नाम है मैंडीवल जो मैंने उपर लिखा है मैंडीवल तो ये तो उपर वाली है और ये नीचे वाली है तो उपर वाले जबडे की अस्थी का नाम क्या मैक्जीवल और नीचे वाले जबडे की अस्थी का नाम क्या मैंडियबल इनके बारे में खास बात भी है जो मैं आपको आगे बताऊंगा अभी सिर्फ आप ध्यान रखना चेहरे के अंदर कितनी एडिया पाई जाती है चवदा उसमें से में में कौन सी है आख की अस्थ चिला और नीचे वाली मेंडियबल अच्छा यह आप सोचेंगे नोजल और यह क्या है यह नाक से संबंदित होती है आपके पार नोजल वोमर यह नासा चिद्रों से संबंदित होती है नोजल वाली तो यह आपके ज़्यादा काम की नहीं जो ज़्यादा एक्जाम में आती हैं और तीसरा पोर्शन हमारा है तीसरा पोर्शन हमारा है कि रीड की एड़ी जिसको आप बोलते हो चलिए तो तीसरा पोर्शन स्टार्ट करते हैं next third number अब देखें तीसरा नंबर क्या है तीसरा नंबर मैंने आपको बताया कि बाई सिर के अंदर सबसे पहला तो है कपाल कपाल के बाद में मैंने दूसरा क्या बताया आपको कपाल के बाद में दूसरा मैंने आपको बताया कि बाई facial bone है तीसरा है आपके पास कान के बारे में क्योंकि हम सिर की बात कर रहे हैं तो कितनी हो चुकी है आपके पास 14 तो चहरे की हो चुकी है 8 किसकी हो चुकी है आपके पास 8 कपाल की हो चुकी है total कितनी हो गई 22 हो गई अब बसती है कान की अस्थी चलिए तो कान की अस्थी की और चर्चा करते हैं सब ध्यान से देखेगा इधर very very important है पूछा जाता है इनसे प्रशन तो देखते हैं अपन कान की अस्थी तीसा नमबर है आपके पास कान की अस्थी कान की अस्थी अब देखिए कान के अंदर 1 कान की में बात करूँ तो 1 कान में 3 अस्थी अपाई जाती है तो 2 कान में कितनी हो जाएगी 6 लेकिन उससे पहले मैं आपको छोटी सी एक चर्चा करते हैं सबसे पहले अगर मैं आपसे बोलूँ कि कान के कतने भाग होते हैं तो आप मुझे बताएं जरा कान के कितने भाग होते हैं या फिर मैं एक बात बोलू आपसे सबसे पहले कि कान का जो पड़दा है कान का भारी भाग है कान का भारी भाग ये कान का भारी भाग क्या कहलाता है आपसे पूछ ले कोई कि कान का भारी भाग क्या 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 क् के जो कान होता है, इसके तीन भाग होते हैं, कौन-कौन से सबसे पहला होता है, बहाई ये भाग जिसको मैंने आपके पास बोल दिया अ पिन्ना, दूसरा होता है अंतह भाग इंटरनल पोर्शन और आपके पास तीसरा ये मद्धेवाग Combat होता है, मिड्यल पॉर्शन होते हैं और मैंने क्या बताया कान के अंदर अस्थियां भी कितनी पाई जाती है तीन लेकिन एक इंट्रस्टिंग fact है एक चीज ध्यान रखना कान के अंदर जो अस्थियां पाई जाती है वो middle portion के अंदर पाई जाती है कहां पाई जाती है मद्य भाग के अंदर पाई जाती है यह हमें ध्यान रखना है कान के अंदर अस्थियां किस भाग से अंदर पाई जाती है मद्देवाग में अब एक चीज ध्यान रखना एक करम ध्यान रखना मिस यह मिस वर्ड ध्यान रखना आप मानलो किसी को मिस कर रहे हो ठीक है ना किसी को याद कर रहे हो मिस वर्ड ध्यान रखना मिस का मतलब क्या है अब ध्यान रखना M का मतलब है मेलियस आई का मतलब है इनसियस और एस का मतलब है स्टेपिस अब देखिए हिंदी के अंदर थोड़ी से घड़बड हो सकती है क्योंकि हिंदी के अंदर मात्रा वगयरा कि इंगलिश में और हिंदी में नाम सेम ही है यह ध्यान रखना आप तो कान के आपके पास तीन भाग होते हैं भाईय भाग, मद्य भाग, अंतह भाग और हड्डियों का करम क्या रहता है मिस अब यह करम क्या बोला है मैंने देखो बाहा से लेके भाईय भाग से अंतह भाग तक तो करम रहेगा यह आपके पास मिस का और अगर आपसे पूछ ले कि अंतहः बाग से भाहिय बाग की तरफ कौन सा है तो आप उल्टा कर देना ये करम रह जाएगा वो sim हो जाएगा तो miss तो रहाएगा भाहिये से अंतहः तक और sim क्या हो जाएगा अंतहः से भाहिये तक ऐसा questions पूछा आता tough exams में तो कान की तीन अस्थियों के नाम क्या है? मैलियस, इंसियस और स्टेपिस और अब आपको एक चीज और ध्याम डखना है इसके लिए मैं एक बहुत अच्छी बात बता हूँ आपको जो एक्जाम में पूछी आती है यह जो मैलियस है यह मैलियस जो है इस मैलियस को आपके पास इस मैलियस का जो आकार होता है वो हतोडे जैसा होता है इसका आकार कैसा होता है? हतोडे जैसा हतोडे जैसी अड़ी होती है जैसा अपना हतोडे होता ना उस तरीके का आकार होता है इस मैलियस का इसलिए इस Malleus को अपन बोलते हैं Hammer bone, very very important question Hammer bone किसको कहा जाता है चुकि Hammer हतोडे को कहा जाता है अंगरे जी में इसलिए हतोडे जैसी अस्ती होने के कारण Malleus को अपन क्या बोलते हैं Hammer bone बोलते हैं क्या बोलते हैं friends, Hammer bone बोलते हैं तो ये आपके पास melleus के बारे में बात है, अब बात करते हैं अपन stepis की, ये जो stepis है आपके पास, stepis मानो शरीर की सबसे छोटी अड़ी होती है, तो step is जो है step is के वारे में खास बात क्या है कि step is सबसे छोटी चोटी अस्थी होती है कौन सी step is तो यह सबसे छोटी अस्थी है यह हमें द्यान लखना है भूल मत जाना very very important question है size पूछ ले आपस तो 3 mm का size होता है तो ये हमने दम रखना है अब मुने एक बार वापस रिपीट करता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए मैंने बोला कान की अस्तियां कितनी होती है एक कान में तीन होती है उस से पहले मैंने बताया कान का भारी बाग क्या खालाता है पिनना, कान पल्लव कहलाता है फिर मैंने बताया, कान के कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं भाईये भाग, मद्दे भाग, अंतह भाग उसके बाद भाईये से लेके अंतह तक करम क्या रहता है अड्डियों का मिस, मैलियस, इंसीयस सबसे चोटी अस्थी कौन सी है इस टैविज पूरे शरीर की जिसका आकार होता लगबग 3 mm और उसके बाद में आपके पास यह मैलियस जो है यह हतोड़े जैसी अड़ी होने कारण इसको हैमर वोन भी बूला जाता है चलिए अब आप इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं और उ चलिए फ्रेंड्स मेरे इसाफ से आपके बात समझ में आगई होगी अब देखिएगा नेक्स चीच की अपन चर्चा करते हैं चौथा बस्ता पोर्शन आपके पास फॉर्थ पोर्शन जो हमारे कंट की अड़ी है सिर के अंदर कंट की अड़ी और उस कंट की अड़ी का ना कंट की अड़ी हायोड बोलते हैं इसको और यह एक मात्र स्वतंत्र हड़ी है कौन सी होती है आपके पास एक मात्र स्वतंत्र हड़ी है कौन सी है वह आपके पास हायोड वाली हड़ी है चलिए अब यह आपके पास सिर की हड़ी होई सिर के अंदर सबसे पहले मैंने बताई आठ तो कपाल में होती है, सारीओं का नाम बता दिया, सब बता दिया आपको चहरे के अंदर चौदा होती है, पूसब का नाम बता दिया उसके बाद आपके पास यह जो मैंने बताया, अभी लास्ट में कान एक कान में तीन दो कान में छे और एक ये हायोड टोटल आपके पास कित्ती हो गई 29 अस्थियां हो गई 29 बोन्स आपके पास हो चुकी है सिर की हड्डियां ये समाप तो ही आपके पास अब अपन नेक्स्ट चर्चा करते हैं अक्षिये कंकाल तंतर के अंदर और उसका नाम है आपके पास नेक्स्ट जो हड्डिय देखिए नेक्स्ट पॉर्शन की चर्चा करते हैं सिर आपका पूरा हुआ अक्षिये कंकाल तंतर में सिर में 29 हड्डियां पूरी हुई सिर के बाद में आपके पास आती है चेस्ट बॉन, चेस्ट बॉन का नाम तो आपको पता ही है इस्टरनम होता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है तीसरी चीज की अपन चर्चा करते हैं या इसको मैं सेकिंड नमबर ही बोल दू जिसका नाम है पसलिया, ribs पसलिया, ribs चलिए वेरी वेरी इंपोर्टेंट अब सुनियेगा ribs की कहानी पसलियों की कहानी सुनियेगा पसलिया जो होती है पसलिया आपके पास वेरी इंपोर्टेंट है पीछे से तो पसलियां पीछे से तो आपके पास किस से जुड़ी होती है रीड की हड़ी से जुड़ी होती है तो हमारे पीछे वाले भाग से तो किस से जुड़ी होती है रीड की हड़ी से पसलियां जो होती है हमारी यह पीछे तो रीड की हड़ी से जुड़ी होती है तो इस परकार पीछे तो रीड की एड़ी से जुड़ी होती है और आगे किस से जुड़ी होती है आपके पास इस टर्णम से जुड़ी होती है इस टर्णम आपके पास क्या है छाती की एड़ी तो पसलियां यह जो है हमारे पीछे रीड की एड़ी से और आगे छाती वाली ए चलिए अब देखेगा यह आपके पास इस्ट्रनम है यह इस्ट्रनम है और यह मिना रफ फिगर बनाया है यह हेमारे read की Hoje है अब देखेगा friends मैं बात करता हूं कि पसलियां आपके पास कितनी जोड़ी होती है तो पसलियां आपके पास 24 तो होती है कुल 12 जोड़ी होती है अब देखेगा ये कैसे बनी होती है तो द्यान से सुनना ये पसलियां जो है इस प्रकार रीड की अड़ी से चलके ये आपके पास आती है इस टंडम तक ये दो, ये तीन, ये चार, पांच, छै और ये साथ अब देखेगा ये मैंने साथ क्या बनाई है ये आपके पास आप तो बनोगे तो एक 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 है तो साथ, ये साथ जोड़ी है किस प्रकार, जिस प्रकार ये ऐसे होती है वैसे ये यूं होती है आपके पास यूं कहने का मतलब क्या है कि इस प्रकार इस तरीके से एक पिंजरा बनाती है ये इस प्रकार से भी यूं होती है ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पांच, ये छे, ये साथ इस प्रकार से आपके पास ये साथ जोड़ी होती है अब ये साथ जोड़ी शुरू कि आपके पास ये जो साथ जोड़ी है मैंने नंबरिंग करी है एक से लेके ये साथ तक ये साथ जोड़ी होती है इनको अपन क्या नाम देते हैं इनको हम नाम देते हैं आप ध्यान बखना सभी इनको बोलते हैं true pairs तो फश्ट से लेके साथ तक क्या बोला जाता है इनको true pairs बोला जाता है फश्ट टू सेवन एक से लेके साथ जोड़ी तक क्या बोलते हैं इनको true pairs यानि सचे जोड़े बोलते हैं तो पसलियों के पहले साथ जोड़ों को अपन क्या बोलते हैं सचे जोड़े बोलते हैं अभी region बताऊंगा मैं क्यों क्योंकि ये जो हड़ी ये पसलियां है ये direct किस से जुड़ी भी है? sternum से जुड़ी भी है इसलिए इनको क्या बोलते है सच्चे जोड़े बोलते है true pairs बोलते है सच्चे जोड़े क्यलाते हैं क्योंकि ये किस से जुड़ी भी है डिरेक्ट इस्टर्णम से जुड़ी भी है अगली चर्चा करते हैं नेक्स जो आपके पास हैं, अगले जोड़े, आठवा, ये आठवा, ये नववा और ये दसवा, ये आठवा, नववा, दसवा, ये आपके पास डायरेक्ट इस्टर्णम से ना जुड़कर, ये सीधे आपके पास किस से जुड़ेवे होते हैं, ये थोड़ा सा मिस्टेव हो तो इनको अपन क्या बोलते हैं इनहें हम बोलते हैं फॉल्स पेर तो आठवे से लेके यह इधर लिख देता हूँ कि आठवे से लेके 8 to 10 इसको अपन क्या बोलते हैं false pair बोलते हैं false pair false pair मतलब क्या होता है जूटे जोडे और जूटे जोडे का मतलब क्या है ये आपके पास direct sternum से connect नहीं होते हैं अब अगर आपको ये कहानी समझ में नहीं आ रही हो तो मैं आपको एक बात बताता हूँ अगर आप कभी शिवरात्तरी के दिन अगर दूट चड़ाने गए हूँ शिव जी के है शिवलिंग के उपर तो आपने देखा होगा कि शुरू शुरू के अंदर क्राइजेंट है मैं मान लूँगा तेरा तो इस तरीकी सबस्ते हैं कि भाई हां मैं हाथ लगा लूँगा बस इसके तुमान लेंगे बगवान तो इस प्रकार जो असली के अंदर शिवलिंग के उपर दूट चड़ा रहा है वह तो है सच्चा जोड़ा और जो उसके हाथ लगा रहा है उस आदमी के कि भाई हां वो चड़ा रहा तो मेरा भी मान लेंगे बगवान वह जूटा जोड़ा क्योंकि वह डारेक्ट इस्टर्णम से यानि डारेक्ट सिवलिंग से कनेक्टेड नहीं है वह आपके पास रीड की एड़ी से इस से कनेक्टेड है रिप से औ यह देखो यह मुक्त होते हैं इनको किसी के कोई टेंशन नहीं आपके पास इनको अपन फ्री फेर्स बोलते हैं इनको मुक्त जोड़े बोलते हैं मुक्त जोड़े क्यों बोलते हैं क्योंकि आपके पास यह गूमते रहते हैं इनको फ्लोटिंग रिप्स भी बोलते हैं फ् किसी से connect नहीं होती है direct घुमती रहती है आपके पास इस तरीके से इस्टर्णम से connect ही नहीं होती तो इनको गुमाओदार पसलिया बोलते हैं मुक्त जोड़े बोलते हैं अब वापस सुनिएगा मेरी बात मैं आपको वापस repeat करता हूँ मैंने बोला पसलिया पीछे से तो किस से जुड़ी होती है आपके पास read की एड़ी से और आगे किस से जुड़ी होती है इस्टर्णम से अब यही से एक question मनता है मैं पहले वह बतायता हूँ आपको एक चीज आपसे पूछ ली जाए ये पीछे तो किस से जुड़ी है read की एड सचना को अपन बोलते हैं पसली पंजर यानि रिब केज तो इसको रिब केज बोला जाता है यानि यह हड़िया रीड की हड़िया इस्टर्णम और पसलिया यह तीनों मिलकर पसली पंजर बनाती है रिब केज बनाती है वेरी इंपोटेंट है ठीक है ना और रिब केज के अ होती है आपके पास पसली पंजर के अंदर तो आपसे पूछ ले पसली पंजर किस किस से मिलकर बना होता है रीड की एड़ी से इस्टर्णम से और बीच में क्या होती है आपके पास पसलियां होती है जो पिंजरे नुमा सनचना की तरह हमें दिखती है बहुत उचे लेवल का क क्यलाती है जूटे जोडे क्योंकि वो direct standing से connect नहीं होती और 11 और 12 जोडी floating ribs क्यलाती है चलिए friends आपने screenshot ले लिया होगा तो अब मैं आपको बताता हूं अपन कितनी चर्चा कर चुके हैं मैंने आपको बताया सिर के अंदर 29 एड़ियां होती है और उस सिर के अंदर 29 एड़ियां हमने पढली ती describe करके उसके बाद हमने पसलियां पढ़ी पसलियां कितनी होती है चो हड़ी और इस रीड की हड़ी को अपन हिंदी में एक और नाम देते हैं इसको बोलते हैं कशेरुख दंड क्या बोलते हैं इसको friends कशेरुख दंड तो रीड की हड़ी को कशेरुख दंड भी बोला जाता है अंग्रेजी में बोलते हैं वर्टीबल कॉलम तो वर्टीबल कॉ कहां से स्टार्ट होती है रेड की अड़ी मस्तिश्क से स्टार्ट होती है और कमर तक चलती है यह हमें पता है रेड की अड़ी कितनी अस्थियों से मिलकर बनी होती है 26 छोटी छोटी अस्थियों से मिलकर बनी होती है यह हमें ध्यान रखना है अब स्टार्ट करते हैं तो मैं अब निखा गया प्रशन है आपके पास की मस्तिष्क के कौन से चिदर से रिड की अधी यह निकलती है यह फोरामेन चिदर इसका एक और लाम है इसको नई महा रंद्र उते हैं महा रंद्र उते हैं जो बेगा है है इसलिए इसको महारंद्र भी बोलते हैं तो फोरामें चिदर से निकलती है यह मशुरूम कहां से होती है रीड की अड़ी मस्तिश्क से स्टार्ट होती है मस्तिश्क के किस चिदर से फोरामें चिदर से स्टार्ट होती है फोरामें चिदर महारंद्र कहलाता है जो शरीर का सबस बड़ा चिद्र होता है और यह कहां तक चलती है कि शुरू मस्तिख से होती है और कमर तक चलती है आपके पास तो यह हमें रीड की अड़ी के बारे में ध्यान देखना है किसे मिलकर बनी होती है 26 छोटी-छोटी अस्थियों से मिलकर बनी होती है और अब हमें इनी 26 छोटी- यह आपके पास होती है, तो यह मैंने मस्तिश्क वाला पार्ट पढ़ाया है, यह मस्तिश्क है, और मस्तिश्क से यह फोरामें चिद्र है, इस फोरामें चिद्र से यह आपके पास म्रैड की हड़ी निकल रही है, अब सभी लोग ध्यान से देखना, कितनी हड़ीया मैंने बत बच्चों में कितनी होती है, रीड की एड़ी में कौन सी, कितनी अस्थियां होती है, 33 अस्थियां होती है, यह मैंने आपको बताया था, पहले भी ध्यान रखना है, वयसकों में तो 26 होती है, रीड की एड़ी में छोटी-छोटी अस्थियां, और बच्चों में कितनी होती है 33 होती है, कैसे होती है बताउंगा मैं आपको तो four min chidr Ira, यहाँ से निकलती है, अब अपन बात करते हैं दयान से सुनिएगा, मैंने कोई यह गिन्ती नहीं बन लाई है, लेकिन फिर भी आप धियान लखना यह गिन्ती नहीं है अब लेकिन चोटी चोटी अस्थियां होती है जिससे रीड के डी बनती है उनका नाम है सर्वाइकल क्या नाम है फ्रेंड सर्वाइकल सातों को क्या नाम देते हैं सर्वाइकल नाम देते हैं लेकिन इनके अंदर एक इंपोटेंट है इन गर्दन की सातों में से इन गर्दन के अंदर ही सा पात में से पहली का नाम क्या है पहली का एक special नाम है उसकोब olmas हो इसको बोलते है एक्सिस बोला रीड़ी हड़ी 26 छोटी छोटी हड्डियों से मिलकर बनी होती है अब उसमय साथ गर्दन में होती है गर्दन वाले यह first और यह second इनका special नाम है atlas और axis दोनों ध्यान रखना वक्ष हमारे chest वाले part में 12 हड़ियां होती है read की उसको अपन thoracic बोलते हैं क्या बोलते हैं उनको thoracic बोलते हैं नाम ध्यान रखना उसके बाद कमर वाले portion में 5 हड़ियां होती हैं जिनको अपन लंबर बोलते हैं क्य यह pater konse f हडटी को अपन बोलते हैं सेक्रом तुरिक कशेरुकать क्या बोलते हैं इसको सेक्रम बोलते हैं क्या क्तारी recommended ृद्ट reg चोटी चोटी एड़ियों को अपन बोलते हैं कशेरुका, क्या बोलते हैं इनको अपन कशेरुका बोलते हैं, इंगलिस में बोलते हैं वरटी बरी, तो इंगलिस में वरटी बरी बोलते हैं और इनको क्या बोलते हैं कशेरुका, तो कशेरुक दंड तो होती है रीड की एड़ कहलाती है अब देखिए यह जो सभी कशेरुका है यह आपके पास और 26 कशेरुका को अपन ऑलोन ऑलोत से निकलती है 26 कषे-रुखा से बंदर में पूच निकलती है वेरीम्पोटेंट है आप से पूछे रहे हैं बंदर में पूच किस कषे-रुखा से निगरती है कॉड़ल से निकलती है नियगाँ रिपीट वर्टीबरी बोलते हैं उसके बाद गर्दन के अंदर साथ होती है सर्वाइकल बोलते हैं फर्स्ट और सेकंड को एटलस और एक्सिस नाम देते हैं वक्ष के अंदर यह एटलस और एक्सिस इनी साथों के अंदर शामिल है वक्षि अंदर 12 घडीयं होती है थोरे सिक जिनको बोलते है कमर के अंदर पाँच होती है लंबर बोलते है और पचीस भी घड़ि जो है उसको सैक्रम और 26 को कॉडल यानि पुछ कशिर को बोलते है जहां से बंदर की क्या निकलती है पूछ निकलती है तो यह आपके पास कितनी हो गई यह आपके पास 26 अड़ियां और हो गई अब आप इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं चलिए दोस्तों तो मेरे इसाथ से आपको एक कहानी समझ में आई होगी मैं एक बार रिपीट करता हूँ क्या बोला मैंने मैंने आपको बताया कि अक्षिय कंकाल तंत्र 80 अड़ियों से मिलकर बना होता है सिर के अंदर कितनी अड़ियां होती है सिर के अंदर 29 होती है और उसमें मैंने सिर के अंदर 29 अड़ियां होती है उस 29 को मैंने कैसे बाटा कपाल कपाल के अंदर कितनी होती है आठ उसके बाद मैंने बोला चहरा चहरे के अंदर कितनी होती है चवदा उसके बाद मैंने बोला कंठ कंठ के अंदर कितनी होती है एक या आपके पास और उसके बाद मैंने बापको बोला करण करन के अंदर कितनी होती है 6, तो ये 19 अड़ी आपको बताया च्षाटी वाली हड़ी, वह तो इस्टर्णम है, तो एक इस्टर्णम है उसके बाद में मैंने बताया पसलियां कितनी होती है, ribs ribs मैंने आपको बताई होती है 24 यानि 12 जोड़ी पूरी कहानी समझी हैं उसके बाद में रीड की अड़ी किन छोटी छोटी अड़ीओं से मिलकर बनी होती है, 26 से मिलकर बनी होती है, जब आप इनका total करोगे, तो total आपके पास आएगा, 80 और ये मेरे इसाब से, 80 की कहानी 80 एड़ीओं को एक-एक को गिनिगे निगे मैंने आपको बता दिया है इससे बाहर, अक्षिये कंकाल तंतर से आपके पास question नहीं जाएगा और ना आपको पढ़ना है वेर्थ है, आप इतना पढ़ लोगे, काफी है, चलिए तो ये मैंने अक्षिये कंकाल तंतर पढ़ाया अगली कक्षा के अंदर हम उपांगिये कंकाल तंतर, यानि appendicular आपके पास skeleton system की चर्चा करेंगे, तो अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो, और जिसमें चैनल ले कृष्णा अकेडमी अब आगे आने वाले दिनों में, आपके सामने एक बड़ा मंच तयार करके लाएगा, जिसमें आप सारे courses online देख सकते हो और बहुत अच्छे लेवल के teachers से आपको पढ़ाया जाएगा, तो जो भी अपने अपने विशे के अंदर पारंगत हैं तो आप सभी हमारा सयोग करें और इस चैनल को आगे बढ़ाने में हमारा सयोग करें आज के लिए friends इतना ही, धन्यवाद